सूर्य नमस्कार बहुत थी अद्भुत क्रिया हमारे पूरे शरीर के वातावरन को ठिक करती है अगर आप आसनों को करना चाहते हैं और आपके पास समय नहीं है तो सूर्य नमस्कार करें आपके पूरी शरीर के एक्सरसाइज है सूरे नमशकार हमारे अदबुत दिव्य मंत्रों के साथ 12 मंत्र जो 12 बारा बार सूरे नमशकार के ही मंत्र हैं और इनकी आवरितियां और इनकी आसन सारे ग्लैंट्स को एक्टिवीशन करते हैं आप देखेंगे फूरा शरीर ओजस से भर जाता है शरीर की ताकत उसकी च्छमता हमारे दिन पते दिन निखरने लगते हैं हमें इतनी शक्ती मिलती है कि हम भूल जाते हैं कि यह अद्वुत शक्ती कहां से आ रहे हैं और आप देखेंगे यह आपके शरीर के रुगों को तो बिलकुल खत्म करता है सूरे नमशकार ही ऐसा आसन है जो पूर्ण रूप से आपके पूरे बॉड़ी को ठिक करता है तो सूरे नमशकार को धीरे धीरे इसकी आवरितियों को बढ़ाएं आपका स्वास्त निखर्ट्या जाता है बहतर पाचन तंत्र होता है आपकी किड्नी आपके पैंक्रियास और जितने भी ग्लैंट्स हैं को एक्टिवेशन हो जाते हैं आपकी मान स्पेशियों में कमी नहीं आती है इस नायू तंत्र बहुत ही प्रबल हो जाता है रत्त तंत्र का भी इसमें अद्वुत छमता आ जाती है और हमारा मुटापा नहीं होने देता है पेट तो कम होता ही है बोडी को पूरी तरह से डिटॉक्स करता है शरीत यह आसन बहुती छमतावान है और चिंता मुक्त करता है चिंता आज के विश्व की सबसे बड़ी तनाव पूर जिंदगी लोग जी रहे हैं और अगर उससे लिजात पाना चाते हैं तो यह सूर्य नमशकार ही है जो आप उसको ठीक कर सकते हैं पूर्ण रूप से विराम दे सकते हैं अपने तनाव को शरीर में आपके अगर लचिलापन नहीं है तो यह सूर्य नमशकार प्रारम कर दीजिए करीब एक महिने के अंदर आपके अंदर शरीर की छमताएं बढ़ जाएंगी और पूर्ण कहा हमें एक नया उर्जावान शर में हम मंत्रों के साथ नमशकार करते हैं. शरीर की लचिलापन के साथ साथ हमारी हड्डियां बिलकुल अधुद्वत हो जाती हैं. छमतावान हो जाती हैं. इसमें अधुमुख आसन बहुती सरामी है. आपके अधुमुख के वजह से ही हमारे पेट की इस नाईव तंथर ब कारे पढ़ाली आपके माज़ पेशियों की छमता को बढ़ाता है। इसी तरह तो हम ये उत्तान आसन जब सूरे नमस्कार का करते हैं तो एक अदभुत हमारे अंदर उर्जा का समावेश होता है। मानों पूरी उर्जा हमारे शरीर में आगए है। नमस्कार मुद्रा हमारे अंगों का एक्टिवेशन करता है। हमारे सारे आसन इसके बहुती सुक्ष्मता के साथ हमारे शरीर को नया बनाते हैं। आए इसकी आप विद्धियों को हम धीरे धीरे बढ़ाएं। अगर आप पाचन तंत्र को ठीक करना चाते हैं इस नयूं तंत्र को ठीक करना चाते हैं तो यह हमारे लिए संपूर्टा की होगा है। इसी को तो हमें सीखना है और यह पून रूप से हमें आजादी प्रणाम करता है सूर आदी दिल भगवान को हम सदा प्रणाम करते हैं कि हमें इसी तरह स्वस्त रखें और हमें सद्बुति दें और हम लोगों को स्वास्त प्रती उनको भी हम जागरुप कर सकें बहुत बहुत सूर्य नमशकार के बार आदमी पूरी बाड़ी जब घर्म हो जाती है तो हमें एक हमें रिलेक्स के लिए सवाशन करना पड़ता है क्योंकि प्राण को प्रतिष्ठा करने के लिए सवाशन बहुत जिरुनी है सूर्य नमशकार के बार और ये उत्तान खिंचने के बार हाथों को पूर्जुनु उसे हमें खिक करता है और अब हम सूर्य नमशकार के बाद हम पूर्ण रूप से सवाशन में लेटें और यहां पे क्योंकि हमारी जो उर्जा बनी है वो हमारे शरीर में जागरी तवस्था में रहें थीरे थीरे चमताओं का इसको में रहें बस्था ओम सूर्य नमशकार के बहुती शुंदर अग्पुत्य याय सूर्य नमशकार और यहां कमे सम्वं बोना था है जो रह जाए है वो खगय फाए हाए हम खगय अच्छंद के बस्तलि नमशकार ओम हिरन्य गर्भाय नमहा, ओम अरिचय नमहा, ओम अधित्याय नमहा, ओम अधित्याय नमहा, ओम सवित्रे नमहा, ओम अरिकाय नमहा, ओम भास्कराय नमहा, ओम अरिकाय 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 नमहा क्योंकि सूर्य नमस्कार के बाद ये सांसे लेना, गहराई से शरीर को ढिला छोड़ना सवासन में उन्रता आपको अम्रित प्रदान करता है हमारे शरीर में इसी भी प्रकार की खामियों को नहीं होने देता है उन्दता आपको सवासन कम से कम हमें पांच मिनट करना ही चाहिए और अगर इसको आप करते हैं सुर्य नमस्कार के बाद तो आपके अंग बहुत ही सठीक काम करते हैं आपके शरीर में एक नई उर्जा आजाती है प्राण की प्रतिष्ठा आजाती है और हमारे अंग पैर से लेके सरतक हमारे चक्रास हमारे जितने भी मुलाधार से लेके सहस्तरार चक्र है उनको भी प्रजा प्रदान होती है इस महत्व्पूर सवासन से इसे हमें संपुन्टा की ओर ले जाना जाए तो आप हम सवाशन में जरूर लेटें सुर्य नमशकार करने के बाद क्योंकि एक बहुत थी महत्वपूर्ट दिया है फिर धीरे धीरे अपने पैरों हाथों को हिलाना और हाथों को तानना सांस लेके और फिर उसको पूर्ण रूप से हमें बाएं करवठ होके हम उसको उठेंगे और बैठेंगे और फिर हम एक बार अपना सुर्य नमशकार के ओजस को मैसूस करेंगे और तब धीरे धीरे आँखों को खोलेंगे बहुत ही अच्छा यहाँ गहराई सांसों को लेते बैठके और यह गहरी सांसी तो है जो आपके पूर्ण तर शरीर को ज्यान को सही रखती है बहुत ही सुन्दर